Hello everyone, healeroftheages717 tarot पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रिया और मैं लेकर आ गई हूं आप सभी के लिए फिर से एक और पिकर स्फेयर रीडिंग लेकर, और आशा करती हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे होंगे। सो, आज मैं आप लोगों के लिए जो रीडिंग लेकर आई हूँ, इस रीडिंग का टॉपिक थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा डिफरेंट है, इंटरेस्टिंग है। और यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि आप लोगों की लाइफ में शांति क्यों नहीं है भाई, क्यों इतनी सारी प्रॉब्लम्स आप लोगों की लाइफ में आ रही हैं, ऐसा कौन सा आप लोगों के जीवन का Bad Karma है जो कि आपको आगे बढ़ने से रोक रहा है, खुशियों को आपके जीवन में आने से रोक रहा है, और आप उसको किस तरीके से हील कर सकते हो, आप उसको किस तरीके से सॉर्ट कर सकते हो। सो रीडिंग के एंड में मैं आपको यहाँ पर Remedy भी देने वाली हूँ, तो आप जो भी you know option को सेलेक्ट करो, आप उसकी रीडिंग को पूरा देखना, अच्छे से उसको समझना और अपने जीवन में अप्लाई करना, because ये जो रीडिंग है ये बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है, बहुत ज़्यादा हाई एनर्जीज इस रीडिंग की रहने वाली है। सो, ध्यान से सेलेक्ट करना, जो भी स्फेयर यहाँ पे आपको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है, अपनी इंट्यूशन से अपनी आंखें बंद करो, डीप ब्रीदिंग करो, भगवान जी से you know प्रार्थना करो, प्रेयर करो कि वो आपको गाइड करें, वो आपका मार्गदर्शन करें, और उसके बाद जिस भी स्फेयर की एनर्जी से आप ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहे हो आप उसको चूज़ कर सकते हैं। ऑप्शन फर्स्ट के लिए है यहाँ पे ये एमेथिस्ट का sphere, okay, and option two के लिए है यहाँ पे ये रोज़ क्वार्ट्ज का स्फेयर, ठीक है। सो, आराम से आप चूज़ कर लीजिए जो भी स्फेयर से आप लोग ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहे हैं। टाइम स्टैम्प्स नीचे आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड गाइस याद रहे जनरल रीडिंग है तो हो सकता है आप लोग के साथ रेजोनेट करे, हो सकता है नहीं भी करे, या कुछ चीज़ें करें कुछ नहीं करें। सो आप सभी लोग एक ओपन माइंड सेट के साथ इस रीडिंग को देखिएगा। और अभी ऑप्शन फर्स्ट के साथ ही रीडिंग को शुरू करते हैं। हेलो ऑप्शन फर्स्ट, तो अगर आप लोगों ने एमेथिस्ट के स्फेयर को चूज़ किया है तो चलिए देख लेते हैं कि आप लोगों के लाइफ में ऐसा कौन सा Bad Karma है जिसकी वजह से आप लोगों के जीवन में शांति नहीं है, प्रॉब्लम्स है, रुकावटें हैं, स्ट्रगल है, जो भी कुछ है, और किस तरीके से आप उसको रिलीज़ कर सकते हो, क्या गाइडेंस है, एडवाइस है एंड रेमेडीज़, ये सारी चीज़ें यहाँ पर मैं इस रीडिंग में देखने वाली हूँ आप सभी के लिए। तो आप ध्यान से इस रीडिंग को देखिएगा और ज़रूर से प्रेयर करें कि भगवान जी आपको गाइड करें, आपको रास्ता दिखाएं, क्योंकि मैं एक मीडियम हूँ, गाइड करने वाले, रास्ता दिखाने वाले, ब्लेस करने वाले भगवान जी हैं, ठीक है ना। तो ज़रूर से अपने मन में आपको प्रेयर करते रहनी है। Option first, please universe guide me for option first. Queen of Swords, ठीक है, Justice, okay, Seven of Cups, okay, and High Priestess, ठीक है। मैं निकाल लूँ सारे कार्ड्स फिर आपको बताती हूँ।
Ace of Swords, okay, Three of Pentacles, ठीक है, हम्म, ठीक है, हम्म, ओके। सो ऑप्शन फर्स्ट, यहाँ पे अगर मैं बताऊँ कि आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स का रीज़न क्या है, कहाँ से प्रॉब्लम्स आ रही हैं। सबसे पहले ऑप्शन फर्स्ट, आपकी लाइफ के डिसीज़न ना हमेशा से कोई और लेते आया है। हो सकता है कि आपकी फैमिली में बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग लोग हों, या जैसे आपकी मदर बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग हो, या फिर से यू नो आप कहीं जॉब करने जा रहे हो तो आपके बॉस बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग है, यू नो हमेशा सप्रेस करना, हमेशा किसी न किसी तरीके से आपके ऊपर काम का प्रेशर, जिम्मेदारियों का प्रेशर, यू नो बहुत ज़्यादा, जैसे आपको कोई ऐसे इंस्ट्रक्ट करता है तुम ऐसे करो, तुम ऐसे करो, तुम ऐसे करो, तुम ये करो, तुम यहाँ जाओ, तुम ये मत करो, मतलब इस तरह की एनर्जीज से आप लोगों ने बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में डील किया है। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो आपने एक कमी अपनी लाइफ में महसूस करी है वो है फ्रीडम की, वो है यू नो अपनी मर्ज़ी से अपने जीवन को जीने की। हमेशा ही आपको ऐसा हुआ है कि दूसरों के अकॉर्डिंग चलना पड़ा, दूसरों की खुशी के लिए सब कुछ करना पड़ा, सेक्रीफाइस करने पड़े, कभी चाहते हुए और कभी नहीं चाहते हुए। एक कन्फ्यूज़न सा आप लोगों की लाइफ में है, कुछ गलत डिसीजंस आप लोगों ने ले लिए, उनका गिल्ट भी आपको है कि काश तब मैं अपने लिए स्टैंड ले लेती, काश मैं ये फील्ड चूज़ कर लेती, काश मैं ये कर लेता, काश मैं ऐसे कह देता। तो ये काश एक तो आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा है, PAST का रिग्रेट आप लोगों को बहुत ज़्यादा है और चाह कर भी किसी सिचुएशन से बाहर नहीं निकल पाते हो। आप लोगों के साथ अमूमन ये होता होगा ऑप्शन फर्स्ट कि आप अपने डिसीज़न लेने में ना कंफ्यूज हो जाते हो कि मुझे क्या करना है, मुझे क्या नहीं करना है, या फिर से आपने किसी टॉपिक के बारे में किसी से डिस्कस किया और सबने अलग-अलग राय दी और आप सब में कंफ्यूज हो गए कि अब एक्चुअल में मुझे क्या करना है। यू नो यहाँ पे कमी क्या आ रही है, एक लॉस्ट एनर्जी है, भटक जाते हो बार बार ही, गलत डिसीज़न ले लेते हो आप लोग। और क्योंकि आप लोग बहुत मासूम हो, आप लोग बहुत भोले हो, इमोशनल हो, सेंसिटिव हो, आपके दिल में कोई छल कपट नहीं है। तो क्या है ना कि दूसरे लोग जो ऐसे होते हैं वो कहीं ना कहीं आपके इस कमज़ोरी को समझ जाते हैं, आपकी वो इमोशनल साइड को समझ जाते हैं और उस तरीके से फिर वो आपका जैसे यू नो आपको एडवांटेज लेते हैं। तो वो चीज़ मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए नज़र आ रही है। दूसरा, कुछ लोगों को ये भी है कि भाई मैंने बहुत मेहनत करी है लेकिन मुझे उस हिसाब से रिज़ल्ट नहीं मिल रहे हैं मेरी लाइफ में, मुझे उतना नहीं पे हो रहा है जितना कि मुझे होना चाहिए। तो यहाँ पे ये कुछ चीज़ें जो हैं ऑप्शन फर्स्ट मैं आप लोगों के साथ देख रही हूँ और काफ़ी ज़्यादा एक सफोकेटिंग एनर्जी है आप लोगों की।
You know एक अंदर गुस्सा भी है, एक अंदर में कुछ लोगों के लिए आपके मन में हेटरेड भी है, ना चाहते हुए भी है कि इस इंसान की वजह से मेरी लाइफ ख़राब हुई है। कुछ लोग ऐसा ब्लेम भी करते हैं किसी और को, है ना? लेकिन मैं आपको एक बात बताऊँ कि हमारी लाइफ में जो भी कुछ होता है, हम जो भी अच्छा बुरा फ़िलहाल एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं, हम ब्लेम तो उसका दूसरों को दे रहे होते हैं, लेकिन वो एनर्जी को हम खुद ही अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करते हैं अपनी कर्मा से, राइट? तो अभी यहाँ पे ओल्ड कर्मा आप लोगों का क्या मुझे नज़र आ रहा है, मैं बताऊंगी सोल्यूशन क्या है यहाँ पे बाद में। यहाँ पे कुछ लोगों के लिए ओल्ड कर्मा ये है कि शायद आपने इस जन्म में या पहले कभी किसी जन्म में अपने फ़ायदे के लिए you know शायद आपकी वजह से किसी को तकलीफ़ हुई थी। अब देखो मैं इतना ज़्यादा उस एनर्जी में नहीं जाऊंगी because मैं PAST को बहुत ज़्यादा डिस्कस करने पे बिलीव नहीं करती हूँ। मैं बिलीव करती हूँ कि आप अभी क्या कर सकते हो अपने PRESENT को, अपने FUTURE को ब्यूटीफुल बनाने के लिए। तो यहाँ पे कुछ ओल्ड कर्मा आप लोगों का रहा है। अब आप लोग चाहे माने चाहे नहीं माने इस चीज़ को, कभी जाने अनजाने में आपसे कुछ गलतियाँ हुई हैं, कुछ ऐसे डिसीजंस आपने अपने PAST में लिए हैं जो कि शायद आपकी नज़र में तो सही थे, लेकिन उसका इम्पैक्ट दूसरे लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा गलत पड़-, पड़ा। दूसरे लोगों को उस आपके डिसीज़न की वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशानी हुई, सफ़र करना पड़ा, और हो सकता है कुछ, कुछ लोगों से ये अनजाने में ही हो गया हो, लेकिन हुआ तो सही है। तो जैसे कुछ लोगों की ना एक जैसे you know कभी कोई बहुत ज़्यादा परेशान होता है तो ऐसे बदुआ से नहीं देते, तुम भी एक दिन ऐसे you know, तो वो एनर्जी कहीं ना कहीं आप अपने साथ कैरी फॉरवर्ड कर रहे हो, और जिसकी वजह से बार बार एक आपकी लाइफ में you know खुशियाँ आती हैं देन चली जाती हैं, मतलब वो जो आप चाहते हो वो नहीं हो पाता है। कुछ वैसा यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए फ़ील कर पा रही हूँ। तो अभी यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है भाई, अभी मेन मुद्दा तो यही है कि अब आपको क्या करना है कि आप अपनी लाइफ में खुशियों को अट्रैक्ट कर सको। सबसे पहले आप जिस भी रिश्ते से बहुत ज़्यादा, अम, परेशान हो, क्योंकि कुछ लोग डेफिनेटली यहाँ पे कुछ टॉक्सिक लोगों से डील कर रहे हैं, कुछ नार्सिसिस्ट लोगों से डील कर रहे हैं। तो अभी हाल फिलहाल में आप लोग you know जिस अगर कोई भी पर्सन है आपकी लाइफ में वो आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है, किसी और की वजह से आप इस वक्त बहुत ज़्यादा दुखी हो, उलझन में हो, परेशानी में हो, आपको वो रिश्ता हील करने की ज़रूरत है। अब आप लोग कहोगे भाई इंसान तो वो ऐसे कर रहा है और मैं क्यों हील करूं, बिकॉज़ वो एनर्जी को आप ही अट्रैक्ट कर रहे हो। हो सकता है कभी जाने अनजाने में किसी पहले जन्म में आपने उसको परेशान किया हो। समझ रहे हो मैं क्या कह रही हूँ? तो यहाँ पे अभी सारी चीज़ों को साइड करके आपको बस क्या सोचना है, आप भी एक डिवाइन सोल हो, वो पर्सन भी एक डिवाइन सोल है, एंड देन अब आपकी जिम्मेदारी है कि आप यहाँ पर हील करें। तो यहाँ पे कुछ लोगों को एक तो अपना रिश्ता जो है वो उस इंसान के साथ हील करने की ज़रूरत है, um, या फिर से अगर लव लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है या करियर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, इस वक्त जिस भी चीज़ से आप लोग सबसे ज़्यादा परेशान हो, कुछ लोग यहाँ पे हेल्थ वाइज भी थोड़ा सा परेशान हैं, आपको इस समय सबसे पहले उस चीज़ को हील करने की ज़रूरत है और हील करने के लिए आप हो ओपोनोपोनो प्रेयर जो है आप उसको अपने लिए यूज़ कर सकते हो। होओपोनोपोनो एक हवाइन टेक्निक है और ऑलरेडी यूट्यूब पे बहुत सारी चीज़ें हैं इस इस प्रेयर के रिलेटेड, तो आप पढ़ सकते हो, आप थोड़ी सी रिसर्च कर सकते हो, आपको बहुत कुछ मिल जाएगा। तो डेली इस प्रेयर को अपने लिए ज़रूर करें। दूसरी चीज़ मुझे यहाँ पर क्या नज़र आ रही है भाई, मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत तो यहाँ पर आपकी लगेगी, लेकिन सही तरीके से मेहनत करनी पड़ेगी। पहले यहाँ पे क्या आ रहा है, अपने थर्ड आई चक्रा पे काम करो, अपनी इंट्यूशन के ऊपर काम करो, अपने डिसीजंस जो है वो खुद लेना सीखो, सही गलत में फ़र्क करना सीखो। और वो आप फ़र्क कब कर पाओगे, जबकि आपका थर्ड आई चक्रा जो है वो बैलेंस होगा। तो तो यहाँ पे आप लोग अपने थर्ड आई चक्रा के, देखो मैं डायरेक्ट भी नहीं कहती हूँ कि आप थर्ड आई चक्रा पे काम करने लग जाओ, मैं आप लोगों से ऐसे कहूँगी कि आप Meditation करने की शुरुआत करो और भगवान जी से प्रार्थना करो कि वो आपके जीवन में क्लैरिटी को लेकर आएँ, आपकी इंट्यूशन अच्छी हो, आप अपने लिए स्टैंड ले सको, आप सही और गलत में फ़र्क you know करना समझ सको। तो यहाँ पे भाई ध्यान लगेगा। यहाँ पे मुझे कहा जा रहा है कि खुद पर ही काम करना पड़ेगा, ठीक है। सबसे पहले you know अपनी प्रॉब्लम्स को जो सॉर्ट करने की शुरुआत होती है वो खुद से ही होती है। तो अपने अंदर थोड़े से बदलाव करने पड़ेंगे, थोड़े से चेंजेस करने पड़ेंगे। थोड़ा सा यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है जैसे स्पिरिचुअल रूटीन फॉलो करना, कि आप ध्यान भी कर रहे हो, आप थोड़ा सा योगा भी कर रहे हो, आप अच्छी सात्विक डाइट यहाँ पर फॉलो कर रहे हो, डेली बेसिस पे एफर्मेशन दे रहे हो, किसी मंत्र की बार बार ही चैंटिंग कर रहे हो, हो पोनो पोनो प्रेयर कर रहे हो। तो ऐसे अपना कुछ स्पिरिचुअल रूटीन बनाओ, कुछ टाइम तक, महीने दो महीने उसको फॉलो करो और फिर देखो कि आपकी लाइफ में कितने सारे जो हैं वो अच्छे अच्छे रिजल्ट्स जो हैं वो आ रहे हैं। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे कहा जा रहा है कि जब तक आप प्रॉब्लम्स के ऊपर फोकस रहोगे ना, ये ऐसे हो रहा है, ये ऐसे कर रहा है, इसने ऐसे कर दिया, वो प्रॉब्लम बढ़ेगी ही बढ़ेगी। आपसे कहा जा रहा है अपना फोकस शिफ्ट करो और हीलिंग के ऊपर अपना फोकस लेके आ जाओ, because यहाँ पे हाई प्रीस्टेस की एनर्जी है भाई ऑप्शन फर्स्ट, यानी कि आप सॉर्ट कर सकते हो, आप हील कर सकते हो। भगवान जी ने आपके अंदर वो शक्ति दी है कि आप इन सारी चीज़ों से ना बाहर निकल सकते हो अपने आप को हील करके। यहाँ पे मून की भी एनर्जी है, तो अपने आप को इमोशनली बैलेंस करने के ऊपर काम करो। एंड आप इसके लिए मैं बताऊँ, दो स्टोन आपके लिए सबसे ज़्यादा अच्छे रहेंगे, एक तो एमेथिस्ट और दूसरा मून स्टोन, <clears throat> ठीक है। एमेथिस्ट जो है वो थर्ड आई चक्रा पे काम करता है, मून स्टोन आपको इमोशनली बैलेंस करता है, आपके क्राउन चक्रा के ऊपर काम करता है। तो आप एमेथिस्ट एंड एमेथिस्ट मैंने वेयर कर रखा है आज, एमेथिस्ट एंड मून स्टोन, आप इन दोनों को वेयर करो, इनके साथ Meditation करो, भगवान जी से प्रेयर करो, अच्छी अच्छी एफर्मेशंस यहाँ पे कहा जा रहा है कि आप दो, और फिर आपकी लाइफ में डेफिनेटली बहुत सारे पॉजिटिव जो हैं वो चेंजेस आएंगे। इसके साथ में मैं कुछ कार्ड्स निकाल लूँ फिर आपको और बताती हूँ। <clears throat> ऑप्शन फर्स्ट, सी ये भी ना इंट्यूशन की एनर्जी, हाई प्रीस्टेस की एनर्जी है कि अपनी इंट्यूशन को सुनना सीखो, अपनी अंतरात्मा की ना आवाज़ को सुनना सीखो और उसको फॉलो करो। और वो तभी हो पाएगा भाई जब आप अपने ऊपर काम करोगे, अपने मन को शांत रखोगे, अपने आप को हील करोगे। रिजॉइस एंड सेलिब्रेशन, ये थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी है कि अपने आप को खुश रखने की ज़िम्मेदारी, अम, आपकी खुद की है, ठीक है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि अपने लिए ना कभी कभार थोड़ा सा समय निकाला करिए, थोड़ा सा एंजॉय करना, थोड़ा सा घूमना फिरना, थोड़ा सा लाइट एनर्जीज में रहना यहाँ पे कहा जा रहा है कि सीखिए आप लोग, ठीक है ना। और ये भी मैसेज, you know, ये एनर्जी थ्री ऑफ कप्स की है, लेकिन यहाँ पे मैसेज क्या मिला, लाइक माइंडेड लोगों के साथ रहना, ऐसे लोगों के साथ रहना जो खुद भी जैसे स्पिरिचुअल हैं, स्पिरिचुअल पाथ पे हैं, डेली Meditation करते हैं, ध्यान करते हैं। तो आप लोग ऐसे कोई Meditation सेंटर जा रहे हो, कोई रिट्रीट ज्वाइन कर रहे हो, रिट्रीट क्लास जैसे रहती हैं, तो कुछ ना कुछ यहाँ पे थोड़ा सा ऐसा है कि आगे बढ़ो, जैसे लोगों की संगति में रहोगे वैसी एनर्जीज़ को अपनी लाइफ में और ज़्यादा अट्रैक्ट करोगे। <clears throat> तो यहाँ पे एक तो कम्युनिटी का मैसेज भी मिल रहा है कि अच्छे लोगों की कम्युनिटी में आप लोगों को रहना है। मटीरियल एंड स्पिरिचुअल प्रॉस्पेरिटी, तो यहाँ पे ये दोनों ही चीज़ें साथ साथ चलेंगी, मटीरियल एंड स्पिरिचुअल। जैसे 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 आप स्पिरिचुअलिटी में आगे बढ़ोगे, ध्यान कर रहे हो, है ना, जाप कर रहे हो, अपने आप को बैलेंस कर रहे हो, वैसे वैसे आपकी जो मटीरियल वेल्थ है ये भी बढ़ती चली जाएगी। अबंडेंस आप लोगों की लाइफ में आती चली जाएगी, खुशियाँ आप लोगों की लाइफ में आती चली जाएंगी, मनी फ्लो यहाँ पर आप लोगों की लाइफ में अच्छा हो जाएगा। और जो ये छोटी-छोटी परेशान करती है ना चीज़ें आपको, इसने ऐसे कह दिया, इसने ऐसे कर दिया, ये ऐसे सोच रहा है, इसने धोखा दे दिया, ये चीज़ें खुद ब खुद खुद ब खुद दूर होती चली जाएंगी। आप इन चीज़ों से बहुत आगे बढ़ चुके होंगे और फिर ये छोटी-छोटी बातों का इफ़ेक्ट भी आपको नहीं पड़ेगा। लेकिन देखो सारी चीज़ें कहाँ आकर रुकती हैं कि काम करने की शुरुआत आपको खुद से ही करनी पड़ेगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप इस इंसान से कहीं दूर भाग जाओ <clears throat> या ये आपकी लाइफ से दूर भाग जाएं, आपको हील करना पड़ेगा तभी ये होगा। या तो ये सुधर जाएंगे या फिर ये दूर चले जाएंगे। तो ये दो ही चीज़ यहाँ पर आपके लिए पॉसिबल हैं। और देखते हैं यहाँ पर, ठीक है, <clears throat> ठीक है, Death and rebirth number 19. Okay, Hostilities, conflict and unrest. अच्छा, तो पहले मैं आपको रेमेडीज़ बता देती हूँ कि अभी आपने रेमेडीज़ करनी क्या है जिससे कि you know ये जो ओल्ड कर्मा है, ये जो आपका Bad Karma है, इसे आप रिलीज़ कर सको। देखो, इसके लिए यहाँ पे जो जो चीज़ें मुझे आपके लिए नज़र आ रही हैं, एक तो है सबसे पहले कि प्लांट्स लगाना। देखो, आपको ये प्रैक्टिस अपनानी पड़ेगी कि आप महीने में दो बारी, तीन बारी, चार बारी, पाँच बारी you know अच्छी अच्छी जगह पे प्लांट्स लगा रहे हो, उनकी देखभाल कर रहे हो, क्योंकि ये भी अपने आप में you know एक बहुत अच्छा गुड, एक गुड कर्मा है। आप इस प्लानट को अच्छी एनर्जी दे रहे हो, क्योंकि प्लांट से ही ऑक्सीजन मिलती है जिसको सब लोग इनहेल कर रहे हैं, जो सब लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। तो प्लांट्स आपको एक तो यहाँ पे आ रहा है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा लगाने हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पे कहा जा रहा है कि अपने रूटीन में आपको एक चीज़ शामिल करनी है, वो ये कि आप रेगुलर बेसिस पे कोई भी स्पिरिचुअल प्लेस, मतलब कि मंदिर, मस्जिद, चर्च, गुरुद्वारा, जो भी आप जैसे भी हैं रिलीजन से, आप उसको अपनी लाइफ में अडप्ट करें। वहाँ पर रेगुलरली जाना कि वीक में मुझे मंडे वाला दिन जाना है, मुझे ट्यूसडे वाला दिन जाना है, then वहाँ पर जाएं, जो भी डीटी हैं वहाँ पर उनके लिए उस तरीके से you know भोग प्रसाद, फ्लावर्स लेकर जाएं, वहाँ बैठकर उनका ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें। और वो जो भी सराउंडिंग की एनर्जी है, क्योंकि देखो जो भी स्पिरिचुअल प्लेसेस होते हैं, मंदिर वगैरह होते हैं ना, वहाँ की एनर्जीज बहुत हाई होती हैं, because सब लोग एक आस्था से जा रहे हैं, you know भगवान जी से प्रेयर कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं, ऑब्वियसली वहाँ पे वो प्राण प्रतिष्ठा पहले से हो रखी है। तो यहाँ पे क्या है ना कि ऐसे प्लेसेस पे आपको थोड़ा सा जाना है, कुछ डोनेशंस वगैरह आप लोगों ने यहाँ पे कहा जा रहा है कि ऑफ कोर्स करने हैं, कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस, you know कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस जो कि लोगों के लिए काम करती हैं, you know गरीब लोगों को प्रोवाइड करती हैं, या फिर से आप चाहो तो खुद ही कर लेना कि जो भी गरीब लोग आपको बेसहारा लोग दिखते हैं आसपास, उनकी जितनी आप हेल्प कर सको, तो <clears throat> वो चीज़ यहाँ पे है कि आपको उतनी हेल्प यहाँ पर करनी है। ओके, तो ये कुछ रेमेडीज़ हैं यहाँ पर। ऑप्शन फर्स्ट आप लोगों को अपने लिए करनी है, बाकी हीलिंग के लिए तो मैंने आपको बता ही दिया है। आप इन चीज़ों को फॉलो करो, अपने लिए आपको डेफिनेटली रिजल्ट्स मिलेंगे। इसके बाद यहाँ पे एक कार्ड है डेथ एंड रिबर्थ का, डार्कनेस टू लाइट। आपकी इस लाइफ टाइम में देखो प्रॉब्लम्स रहेंगी, परेशानियां रहेंगी, मुश्किलें रहेंगी, डार्कनेस है यहाँ पे, अंधेरा है, लेकिन साथ के साथ देखो यहाँ पे लाइट भी है, रीबर्थ भी है। तो यहाँ पे ये जन्म जैसे आपका you know अपना कर्मा जो है वो रिलीज़ करने के लिए हुआ है, ये जन्म आपके जैसे खुद को हील करने के लिए हुआ है। और स्पिरिचुअली इवॉल्व होना, अपने सोल का एक्सपेंशन, you know मैं क्या बोलूँ, बहुत कुछ करने वाले हो। यहाँ पे मुझे बहुत लोगों के लिए नज़र आ रहा है कि आप तपस्या कर रहे हो, आप जाप कर रहे हो, आप ध्यान कर रहे हो, तो बहुत आगे जाओगे ऑप्शन फर्स्ट, आप लोग बहुत आगे जाओगे इस एरिया में, स्पिरिचुअलिटी में। आ, ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों के लिए है। इसके साथ साथ यहाँ पे है कॉन्फ्लिक्ट एंड अनरेस्ट का मैसेज। <clears throat> मुझे अगेन देखो वही एनर्जीज यहाँ पे फील हो रही हैं कि कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, यहाँ पे परेशानियाँ हैं, लेकिन आपको कभी भी ना आ, मतलब अपना विश्वास को टकमगाने नहीं देना है। आपको हमेशा यहाँ पे कहा जा रहा है कि पॉजिटिव रहना है, वो हायर पावर्स के ऊपर, वो डिवाइन पावर के ऊपर आपको अपने फेथ को, अपने बिलीफ को रखना है। जब भी मन परेशान हो, दुखी हो, जैसे मैंने कहा कि मंदिर, you know spiritual place पे आप चले जाओ, उनका ध्यान करो, अपनी बातें, अपनी चीज़ें जो है वो उनके साथ शेयर करो और उनसे ब्लेसिंग्स मांगो, आपको डेफिनेटली बहुत ही अच्छा लगेगा। या कोई you know ज़रूरतमंद इंसान है, कोई परेशान है, आप उसकी हेल्प कर दो। तो ये एक तरीका आ रहा है यहाँ पे कि आप अपने गुड कर्मा से अपने जो Bad Karma है उसको रिप्लेस कर सकते हो। अब बाकी तो मैंने यहाँ पे बता दिया कि हीलिंग लगेगी, ठीक है। यहाँ से लास्ट देख लेते हैं कि कान्हा जी आपसे क्या कहना चाहते हैं। ऑप्शन फर्स्ट, सबसे ज़्यादा जो मेन आपकी रीडिंग में जो पॉइंट है ना वो ये हाई प्रीस्टेस का, ये सबसे ज़्यादा हाईलाइट वाली एनर्जी है। तो मैं आप लोगों को से कहूँगी कि हाई प्रीस्टेस की एनर्जी के साथ काम करें भाई। Make the right choice. Again देखो मैंने कहा ना सही गलत को समझने की वो परख, तो वही चीज़ यहाँ पर फिर से आ रही है। Be humble in all you do, vanity breed sickness, make the right choice. सही और गलत को समझना और सही समय पर सही डिसीज़न लेना, सही तरीके से एक्ट करना, सही तरीके से रिएक्ट करना। और ये चीज़ आपके अंदर किस तरीके से आएगी, जैसे जैसे आपका थर्ड आई चक्रा जो है वो हील होगा, थर्ड आई चक्रा आपका एक्टिव होगा। तो अपने इसी चक्रा के ऊपर आपको काम करना है। बाकी क्रिस्टल्स मैंने आपको बताई दिए हैं साथ में कि आप एमेथिस्ट को और मून स्टोन को साथ में वेयर करें। एक करना चाहते हो तो पहले एमेथिस्ट कर लेना, बाद में मून स्टोन कर लेना, लेकिन ये दोनों आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे, ठीक है। सो ऑप्शन फर्स्ट ये है आप लोगों की रीडिंग, बहुत ही अच्छी रही, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव रही और अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करना। देखो प्लीज़ आपका फीडबैक you know मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन देता है आगे बढ़ने में। सो ये रीडिंग्स, क्रिस्टल्स जो भी मैं आपको बता रही हूँ, दे रही हूँ, किसी भी तरीके से आपको हेल्प कर रहे हैं तो नीचे एक प्यारा सा कमेंट जो है वो ज़रूर छोड़ें, ज़रूर लीव करें। ओके, एंड रीडिंग अच्छी लग रही है तो इसको लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय। एंड हाँ, अगर आप क्रिस्टल्स परचेज़ करना चाहते हो, Personal Reading लेना चाहते हो तो आप मुझे Instagram पे कनेक्ट कर सकते हो या फिर मेल कर सकते हो। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Okay, hello option two. So अगर आप लोगों ने रोज़ क्वार्ट्ज स्फेयर को चूज़ किया है तो चलिए देख लेते हैं कि आप लोगों की लाइफ में शांति क्यों नहीं है, कौन सा ऐसा आप लोगों की लाइफ में ओल्ड कर्मा है, Bad Karma है जो कि आपको आगे बढ़ने से रोक रहा है, जिसकी वजह से आप लोगों की लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, कैसे उसको सॉर्ट कर सकते हो, क्या रेमेडीज़ हैं आप लोगों के लिए, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आप लोगों के लिए देखने वाले हैं। सो एंड तक इस रीडिंग को ज़रूर देखना आप लोग। सो ये स्फेयर को यहाँ पे साइड से रख देते हैं एंड शफल कर लेते हैं कार्ड्स। ऑप्शन टू, Please universe <clears throat> guide me for option two. आपकी शफलिंग नहीं हो पा रही है ऑप्शन टू। ओके। हम्म। हम्म। बहुत इमोशनल हो ऑप्शन टू, आप लोग बहुत ज़्यादा सेंसिटिव, बहुत ज़्यादा इमोशनल, मतलब आप लोग तो ऐसे हो कि अगर आप राह चलते you know you know किसी इंसान को परेशान देख लो, किसी जानवर को दुखी देख लो, तो आप लोग वैसे ही दुखी हो जाते होंगे। किसी का दुख दर्द आप लोग नहीं देख सकते। कोई बुरी खबर आपको मिल गई, आपको एनजाइटी होना शुरू हो गया, हैवीनेस शुरू हो गई, आप बहुत जल्दी एनर्जीज़ को ऑब्जर्व कर लेते हो अपने अंदर कहीं ना कहीं। ये चीज़ मैं देख रही हूँ। लेकिन बहुत प्यार है आप लोगों के दिल में, बहुत अपनापन है सबके लिए, हमेशा सबके लिए अच्छा सोचते हो, हमेशा सबके लिए अच्छा करते हो, लेकिन आपको वो प्यार नहीं मिला जो आप डिज़र्व करते हो। सबसे ज़्यादा आप लोगों की लाइफ में you know एक कमी होगी कि आपको प्यार नहीं मिल रहा किसी भी तरीके से, या तो आपको सपोर्ट नहीं मिल रहा, या आपको प्यार नहीं मिल रहा है, या आप लोगों के साथ मल्टीपल टाइम्स you know आपके रिश्तों में चीट हुआ, धोखा हुआ, फ्रेंडशिप्स टूटी, तो बहुत ज़्यादा एक हैवी एनर्जीज कहीं ना कहीं ऑप्शन जो आप लोग कैरी कर रहे हो, PAST की एनर्जीज बहुत ज़्यादा कैरी कर रहे हो। फ़िलहाल आप लोगों की लाइफ में शांति नहीं है, क्योंकि एक तो आप बहुत ज़्यादा PAST के बारे में सोच रहे हो, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, कब सही होगा, सही होगा कि नहीं होगा, प्यार किस्मत में लिखा है कि नहीं लिखा, बहुत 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 सारी एक तूफान सा मचा पड़ा है आप लोगों के अंदर। और यही एक रीज़न है कि वो शफलिंग भी नहीं हो पा रही थी ठीक से। जब हम बहुत ज़्यादा you know हमारे मन मन में अंदर ही बहुत ज़्यादा थॉट्स चल रहे हैं, बहुत ज़्यादा फीलिंग्स चल रही है, बहुत ज़्यादा एनजाइटी हो रही है, हमें कुछ भी क्लैरिटी नहीं मिल रही होती है। लाइफ में आप लोगों को आगे तो बढ़ना है, लाइफ में एक्सपेंड करना है, आगे बढ़ना है, बहुत कुछ करना है, अपना सोल पर्पस भी पूरा करना है, लेकिन आप इस तरह कदर you know वो एनर्जी में इस वक्त फंसे पड़े हो कि अंधेरा ही अंधेरा जैसे दिखाई दे रहा है आप लोगों को। और देखती हूँ मैं, देखती हूँ क्या कर्मा ऐसा आप लोगों का रहा है कि इस वक्त ये सिचुएशन आप लोगों की लाइफ में है। <clears throat> Ten of Wands, okay okay okay, अच्छा ठीक है। हम्म ओके, ऑप्शन टू, कहीं ना कहीं देखो मैं ज़्यादा PAST की एनर्जीज़ के बारे में बात नहीं करूँगी, लेकिन जो कर्मा यहाँ पर मुझे आप लोगों का नज़र आ रहा है जिसकी वजह से आप अभी परेशान हो, कहीं ना कहीं जैसे आपने अपनी ज़िम्मेदारियों को नहीं निभाया। अब देखो मैं बिल-, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि मैं इसी जन्म की बात कर रही हूँ, हो सकता है ये पहले किसी जन्म में हुआ हो। तो यहाँ पे क्या आ रहा है कि आपने शायद अपनी ज़िम्मेदारियों को नहीं निभाया, अपने परिवार की ज़िम्मेदारियों को नहीं निभाया और आपकी वजह से आपके अपनों को प्रॉब्लम हुई, because आप शायद छोड़ के चले गए, आप लोग शायद किसी अदर डायरेक्शन में चले गए, आपने प्यार के लिए you know आपने प्यार को चूज़ किया तो पता नहीं फैमिली वालों की बददुआएं मिली, यानी पता नहीं क्या यहाँ पे कुछ इस तरीके की चीज़ें हैं। मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगी। अगेन कहीं ना कहीं इन सारी चीज़ों की वजह से प्रॉब्लम है और यही एक रीज़न है कि शायद इस जन्म में आपको आपका ट्रू लव भी नहीं मिल रहा हो। इन केस अगर आप लोग शादी, जैसे आपकी शादी भी हो गई है तो भी आपके रिश्ते में वो हैप्पीनेस नहीं हो, वो, वो डेप्थ नहीं हो जो कि होनी चाहिए। चाहे आप लोग कितनी ही रेमेडीज़ कर रहे हो, चाहे आप लोग कितना ही सब कुछ कर रहे हो, लेकिन <clears throat> चीज़ें संभल नहीं पा रही हैं, है ना। ये चीज़ मुझे यहाँ पे कहीं ना कहीं नज़र आ रही है। मैं दो कार्ड्स और लेना चाहूँगी। ओके, हम्म, ओके। देखो सबसे पहली चीज़ ऑप्शन टू यहाँ पे ये कही जा रही है कि सबसे पहले ना अपने PRESENT मोमेंट में रहना सीखो। जितना ज़्यादा आप PAST के बारे में सोचोगे, जितना ज़्यादा PAST की चीज़ों को बार बार ही याद करते रहोगे, तो फिर आप, फिर आपकी लाइफ में वो शांति वैसे भी नहीं आएगी। तो यहाँ पे क्या है, देखो जो होना था वो हो गया, आप उसे अभी नहीं बदल सकते, आप उसको चेंज नहीं कर सकते, आप दूसरों के एक्शंस को कंट्रोल नहीं कर सकते। तो यहाँ पे अभी आप लोगों को क्या करना है, अपने PRESENT मोमेंट में रहना है, अपने आज में रहना है, जो आपके पास अभी है उसमें खुश रहना है और उसी में यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक नई शुरुआत करनी है। ये समय आपके जीवन में है एक नई शुरुआत करने का, एक नए सिरे से यहाँ पे चीज़ों को शुरू करना है आप लोगों को, एक नए सफ़र पर यहाँ पर आप लोगों को आगे बढ़ना है। और साथ ही साथ यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि अपनी हेल्थ के ऊपर ध्यान दो, अपनी लाइफ के ऊपर ध्यान दो। जैसे अपने आप को you know, जैसे कोई यहाँ पे मुझे कैसी एनर्जी चैनल हो रही है, जैसे कोई रात भर रोया, सुबह उठा, पूरे you know पूरे पूरे ऐसे बड़े बाल बिखरे, कोई परेशान सा, दुखी सा, चेहरे पे बारह बज रहे हैं, मतलब एक अजीब सी एनर्जी मुझे यहाँ पर आप लोगों की तरफ से फील हो रही है ऑप्शन टू। तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, खुद को रिवाइव करो, अच्छे से जाओ, सुबह जल्दी उठो, पार्क जाओ, थोड़ी देर वॉक कराओ, अच्छे से you know fresh वगैरह होके नहा के अच्छे से ड्रेसअप होके तैयार हो जाओ। चाहे कहीं भी नहीं जा रहे हो लेकिन घर में ही तैयार होके बैठो, आपको देखना आपको पॉजिटिव फील होगा। उसके बाद आपके घर में कोई भी मंदिर है या फिर आपके घर के आसपास कोई भी मंदिर मस्जिद आप जाते हो, अपने कुछ भी रिलीजियस या उन जो चीज़ों को फॉलो करते हो, आप बैठो, थोड़ी देर जाप करो, भगवान जी से प्रार्थना करो। इन्हीं सारी चीज़ों से आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी आएगी। उल्टा आप पूरे दिन डिप्रेशन वाले सैड सॉन्ग सुनते रहो, ऐसे कोट्स पढ़ते रहो डिप्रेशन वाले, है ना, तो फिर कुछ भी चेंज नहीं होगा, आप उस एनर्जी में और ज़्यादा धंसते चले जाओगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा ये कहा जा रहा है कि अच्छी चीज़ों को सुनो, जैसे आप ओशो को सुन रहे हो, जैसे आप सदगुरु को सुन रहे हो, है ना, तो इस तरीके से चीज़ें यहाँ पे देखो आपको थोड़ा सा ये कहा जा रहा है कि ऐड करनी पड़ेंगी अपनी लाइफ में। सैड चीज़ों से, जो भी चीज़ें आपको दुखी करती हैं, थोड़ा उनसे आपको डिस्टेंस बनाना पड़ेगा और अपना ख्याल बहुत सारा रखना पड़ेगा। ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है कि अपन ये समय कहीं ना कहीं आप लोग को राहु इम्पेक्ट कर रहा है ऑप्शन टू, नो डाउट। तो ये समय ऐसा है कि थोड़ा ध्यान करना, और बाकी तो मैं रेमेडीज़ अभी यहाँ पे ओवरऑल आप लोगों को देख के बताऊंगी कि क्या करनी है जिससे कि you know आपका ये जो कर्मा है वो रिलीज़ हो सकता है। देखते हैं यहाँ पे कुछ और भी कार्ड्स। <clears throat> ओके ओके ठीक है, ये फाइव ऑफ कप्स की ही एनर्जी है। ओके सो यहाँ पे कहा जा रहा है ऑप्शन टू कि अपने जीवन जीने को ना एक मकसद दो। जैसे कैसे अमूमन लोगों की ज़िंदगी कहाँ तक रह जाती है कि जॉब पर जाना, कमाना, खाना पीना, फैमिली को संभालना, मैनेज करना, देन बस बस इतना ही है। लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है कि अपने जीवन जीने को एक मकसद दो, कुछ मोटिव दो कि मुझे ये काम करके जाना है कि लोग मुझे सदियों तक याद करें। मैं बस एक एग्जाम्पल के लिए बता रही हूँ। तो कुछ यहाँ पे कहा जा रहा है कि कुछ वैल्यूज़ को अपनी लाइफ में ऐड करो, अपना मन कहीं लगाओ, कुछ चीज़ों में लगाओ, कुछ आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ हैं आप लोगों के अंदर, कुछ गॉड गिफ्ट्स हैं आप लोगों के अंदर, या कोई स्किल है आप लोगों के अंदर, कोई भी स्किल, कोई भी, कोई भी है ना, कोई भी हो सकता है, उसके ऊपर काम करो। यहाँ पे कहा जा रहा है अपने नेम फेम के लिए काम करो। आप लोग को बहुत नेम फेम मिल सकता है ऑप्शन टू, लेकिन काम करना पड़ेगा। देखो आपको सबसे पहले कहा जा रहा है ऑप्शन टू कि अपनी एनर्जीज़ को शिफ्ट करो, शिफ्ट करो, और ये आपको ही करना पड़ेगा, ये कोई और नहीं करेगा। आपको ही अपने आप को इस वक्त संभालना है।
आपको ही अपना ख्याल रखना है, आपको ही अपने आप को खुश रखना है। और वो मैंने आपको बता दिया कि पॉजिटिव एनर्जी वाली जो चीज़ें हैं ना, वो करो। अच्छे फ्रूट्स खाओ, सैलेड खाओ, कुछ ड्राई फ्रूट्स वगैरह, you know अच्छी डाइट यहाँ पे कहा जा रहा है कि लो। वॉक पे जा रहे हो, वर्कआउट कर रहे हो, एक्सरसाइज कर रहे हो या योगा कर रहे हो या गाइडेड मेडिटेशंस को फॉलो करो। अभी आपको मैं बोलूँ ना Meditation करो, डायरेक्ट आप नहीं कर पाओगे, लेकिन आप गाइडेड Meditation कर पाओगे ऑप्शन टू। <clears throat> तो यहाँ पे गाइडेड मेडिटेशंस का सहारा लो एंड कुछ चीज़ों को यहाँ पे let go करो, कुछ चीज़ों से मूव ऑन अभी आप लोगों को करना पड़ेगा। यहाँ पे टेन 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 और यहाँ पे नंबर ज़ीरो है। एंडिंग्स के साथ यहाँ पे बिगनिंग्स भी हैं, न्यू बिगनिंग्स आप लोगों के लिए। तो ये समय जो है अभी आप लोगों के लिए ऑप्शन टू न्यू बिगनिंग्स का है और you know आपको सहारा थोड़ा सा लेना पड़ेगा। मतलब कि जैसे मैंने कहा ना कि कुछ पॉजिटिव चीज़ें सुन रहे हो, बोल रहे हो, एफर्मेशंस दे रहे हो, जैसे ओशो को सुन रहे हो, सदगुरु का सुन रहे हो, तो अगेन वही मैं रिपीट करूँगी कि थोड़ा इस तरीके से एक्सटर्नल आपको you know positive चीज़ों का सहारा लेना पड़ेगा। या फिर से आप किसी कोच से कनेक्ट कर रहे हो, किसी हीलर से कनेक्ट कर रहे हो, कुछ हीलिंग मोडालिटी सीख रहे हो, तो वो शिफ्ट आप लोगों को करना पड़ेगा। एक पुश यहाँ पे आपको थोड़ा सा करना पड़ेगा और फिर वो चीज़ें जो हैं वो आपके फ्लो में अम, आ जाएंगी। ठीक है, और देखते हैं यहाँ पे क्या मैसेज है। ऑप्शन टू, मुझे यहाँ पे सुनाई दे रहा है leap of faith. Leap of faith आप लोगों को लेने की ज़रूरत है। ऑप्शन टू, विश्वास करिए और अब अपनी लाइफ में आगे बढ़िए, because आप अभी भी आगे नहीं बढ़ोगे, आप अभी भी रोते रहोगे, कोसते रहोगे, परेशान रहोगे, पास्ट एनर्जीज में रहोगे, तो फिर तो लाइफ बिल्कुल भी नहीं बदलेगी। मैं आपको बता दूँ, अगर लाइफ को बदलना है, एनर्जीज़ को शिफ्ट करना है, तो फिर कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट्स करने पड़ेंगे, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा। यहाँ पे विजडम का कार्ड है, यहाँ पे माँ सरस्वती की एनर्जीज़ हैं, देखिए। तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, learning, joy, art and music, कुछ ना कुछ सीखो। और अगेन वही मैसेज आप लोगों के लिए मुझे फिर से मिल रहा है कि अपना मन कुछ चीज़ों को सीखने में लगाओ। कोई आर्ट को कर रहे हो, कोई स्किल डेवलप कर रहे हो, कुछ नया सीख रहे हो, कुछ ऑनलाइन सीख रहे हो, म्यूज़िक सीख रहे हो, डांस सीख रहे हो, आर्ट सीख रहे हो, या कोई you know spirituality में कुछ चीज़ों को पढ़ रहे हो, आप भगवत गीता का पाठ कर रहे हो, तो अपनी नॉलेज को बढ़ाओ। आपका जो भी प्रोफेशन है, आप जॉब करते हो, बिजनेस करते हो, दैट इज़ ओके, स्टूडेंट हो अपनी पढ़ाई करते हो, दैट इज़ ओके, लेकिन साथ के साथ कुछ ऐसा करो कि उसमें आपका मन लगे, उसमें आपका इंटरेस्ट डेवलप हो, वो काम करने से आपको खुशी हो। और ये आप लोगों को अपने अंदर खुद ढूंढना पड़ेगा कि क्या करने से मुझे खुशी मिल रही है, मेरा पैशन क्या है, मेरी हॉबी क्या है, है ना। चाहे वो कुकिंग ही सही, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, लेकिन उसके बारे में और जानो, सीखो, पढ़ो, आगे बढ़ो। ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों से कही जा रही है। कुछ लोगों के लिए उनका पैशन, उनकी हॉबी आगे जाके उनका करियर भी हो सकती है। ये भी मैसेज आप लोगों के लिए मुझे मिल रहा है। डीप इमोशंस का यहाँ पे मैसेज है, unknown feelings, past life influences. और ये कार्ड अपने आप ही कह रहा है बहुत इमोशनल हो आप लोग, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो, और पास्ट लाइफ की ही ये कर्मा है आप लोगों का, कुछ लोगों का यहाँ पे जो आपको हाल फिलहाल में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट कर रहा है। एक लॉस्ट एनर्जीज यहाँ पे आप लोगों के लिए हैं। कभी-कभी आप लोगों को सपने में डर लग जाता होगा, डर जाते होंगे, फियर्स हैं यहाँ पे, कुछ एनजाइटी है यहाँ पे कुछ आप लोगों के लिए। बहुत सारे लोग यहाँ पे डिप्रेशन से डील कर रहे हैं। जो भी लोग इस रीडिंग को देख रहे हैं, मैं आप सबके लिए प्रेयर करूँगी भगवान जी से ढेर सारी कि आप जल्दी ही इस एनर्जी से बाहर निकलें, पॉजिटिव एनर्जीज में जाएं, पॉजिटिव रहें, खुश रहें। द मून से सन की एनर्जी में आप लोग टैप इन करें, अंधेरे से रोशनी में आप लोग जाएँ। लेकिन मैं प्रेयर करूँगी आप लोगों के लिए, लेकिन देखो एक्शंस आप लोगों को लेने पड़ेंगे, तो वो चीज़ यहाँ पे है। खुद को इमोशनली बैलेंस करना पड़ेगा। Moon stone and clear quartz आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। मून स्टोन मैंने ऑप्शन फर्स्ट वालों के लिए भी बोला था, क्योंकि उनके में भी ऐसा था कि वो इमोशनली थोड़ा सा, लेकिन चलो मैं आप लोगों को भी कहूँगी कि मून स्टोन आप लोग ज़रूर वेयर करें, आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। मून एनर्जीज़ के साथ काम करें, full moon meditation, new moon meditation, ये आपको बहुत हेल्प करेंगे। अभी बात करूँ कि रेमेडीज़ आप लोगों को अपने लिए क्या करनी है जिससे कि आप इस कर्मा को रिलीज़ कर सकते हो। मुझे यहाँ पे ओल्ड एज होम का कार्ड सुना, you know message सुनाई दे रहा है कि जो भी ओल्ड एज होम वगैरह रहते हैं, ऐसी जगह के लिए आप लोग कुछ ना कुछ डोनेशन ज़रूर करें, ठीक है ना। जो भी you know, बस मैं और एक्सप्लेन नहीं करूँगी। एक तो ओल्ड एज होम के लिए आपको कोई ना कुछ डोनेशन ज़रूर करना है, और दूसरी चीज़ जो भी लोग हैंडीकैप्ड हैं, अम, है ना, ऐसे लोगों के लिए आप कुछ ना कुछ डोनेशन ज़रूर करना। देखो डोनेशन आप किसी भी रूप में करो वो सबके लिए बहुत ही अच्छा ही रहता है। गुड कर्मा आपकी लाइफ में इंक्लूड करता है, ब्लेसिंग्स जो मिलती हैं उसमें आपको वो इंक्लूड यहाँ पे होती हैं।
तो you know ये मैंने आपको बता दिया है पर्टिकुलर, लेकिन आप किसी भी तरीके से करना चाहो तो आप कर सकते हो। और बाकी जो स्पिरिचुअलिटी वाली जो हीलिंग की मैंने आपको चीज़ें बताई हैं कि ये एक्शंस लेने हैं, ये करना है, तो वो तो करना ही है। और नोट्स बना लेना प्रॉपर कि मुझे ये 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 चीज़ें करनी है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दोबारा से देखना और नोट्स बना लेना और प्रॉपर फिर उन्हें अपने शेड्यूल में ऐड करो। वापस से आके बताना, ज़रूर चेंज मिलेगा। और आप लोग जब मुझे वापस से आके बताते हो ना कि प्रिया आपने बोला था हमने किया, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब you know इस तरीके के फीडबैक आते हैं, कमेंट्स आते हैं। So thank you so much, thank you so much. देखो जो भी लोग करते हैं ना मेहनत, फिर उन्हें फल तो मिलता है, लेकिन करना पड़ता है, विश्वास भी रखना पड़ता है और धैर्य भी रखना पड़ता है। तो ये दो चीज़ों के साथ काम करो, विश्वास एंड धैर्य, और एक्शंस लो तो डेफिनेटली रिजल्ट्स मिलेंगे। लास्टली देख लेते हैं यहाँ पे कान्हा जी की तरफ से आप लोगों के लिए क्या मैसेज है। <clears throat> Surrender. Do not struggle in your life. Surrender to all that is wanted and unwanted, and you will receive help. Surrender totally to the divine will. तो यहाँ पे कान्हा जी आपसे कह रहे हैं कि बहुत सारी इस वक्त परेशानियाँ चल रही हैं आप लोगों के लाइफ में, लेकिन आप सब कुछ भगवान जी के ऊपर छोड़ दें भाई। You know होता है ना कि हम मैनिफेस्ट कर रहे हैं, हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं, लेकिन फिर एक पल आ जाता है कि हम कहते हैं भगवान जी अब आप देख लो, हमसे नहीं हो रहा, अब हम आपके ऊपर छोड़ दे रहे हैं, अब जो होगा हम उसको फेस कर लेंगे, अच्छा या बुरा या जो भी कुछ होगा मैं उसे रिसीव कर लूँगी आपकी ब्लेसिंग समझ कर कि आप ऐसा चाहते हैं तो मेरे साथ ऐसा हो रहा है। तो आप सब कुछ यहाँ पे कहा जा रहा है कि डिवाइन विल के ऊपर, ईश्वर जैसा चाहते हैं उनके ऊपर you know इस भाव को रख के छोड़ दें कि जैसा आप चाहते हो अब वैसा मेरे साथ हो, जहाँ आप ले जाना चाहते हो वहाँ मैं चला जाऊँ, जो आप चाहते हो मतलब मैं वही करूँ। तो कहते हैं ना कि अपनी डोर जो है वो ईश्वर के हाथों में थमा दो एंड then सब कुछ ठीक हो जाएगा। बस यही यहाँ पे कहा जा रहा है आप लोगों से, ठीक है ना। बाकी आप जिस भी रूप में you know भगवान जी को मानते हो, ईश्वर को मानते हो, आप उस रूप में कनेक्ट कर सकते हो उनसे। एक और कार्ड पता नहीं क्यों मुझे लेने का मन किया, abundance, you will receive abundance. और मुझे ऐसा भी सुनाई दिया यू विल रिसीव हेल्प, तो आपको मदद मिलती चली जाएगी भाई। कुछ लोग अभी कंफ्यूज हैं, मैं कैसे करूँ, मैं क्या करूँ, यहाँ पे कहा जा रहा है बेसिक बेसिक चीज़ों से शुरू करो जो कि इस रीडिंग में आपको बताई गई हैं। धीरे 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 जब जब आपको जैसे जैसे you know मार्गदर्शन की ज़रूरत पड़ेगी, गाइडेंस की ज़रूरत पड़ेगी, आपको किसी ना किसी you know तरीके से मिल जाएगी। इस इन मेरे थ्रू, इन रीडिंग्स के थ्रू, या कोई वीडियो आपके सामने आ रही है, कोई गुरु आपके सामने आ रहे हैं, कहीं ना कहीं से आपको मिल जाएगी। ओके, ऑप्शन टू, जो बस आप खुश हो जाओ, एक ही स्माइल के साथ आपको इस रीडिंग से जाना है, भगवान जी को थैंक यू बोलना है और अभी से आपको you know एक, एक दृढ़ निश्चय बनाना है, एक रेजोल्यूशन लेना है कि भाई मैं अपनी you know मुझे अपने आप को हील करना है, मुझे खुश रहना है, मेरे को अपनी डेस्टिनी को बदलना है, और बहुत कुछ करना है, बहुत कुछ बड़ा करना है, ठीक है ना। ऑप्शन टू, तो अपना ढेर सारा आप लोगों को ख्याल रखना है, खुश रहना है। एक और चीज़ ये है, क्योंकि इमोशनली थोड़ा सा यहाँ पे आप लोगों का रहता है, तो पानी ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को पीना है, क्योंकि जब भी पानी की कमी आपकी बॉडी में होगी आप लोग ज़्यादा डिप्रेशन में जाओगे। तो यहाँ पे वाटर इनटेक आप लोगों को अच्छा अपनी लाइफ में रखना है, ठीक है ना। सो ये यहाँ पे रीडिंग और मून स्टोन मैंने आपको बता दिया, moon stone and clear quartz आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे, रोज़ क्वार्ट्ज भी साथ में, बाकी आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। मून स्टोन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, सो ऑप्शन टू ये है आप लोगों की रीडिंग। आई होप आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करना, रीडिंग अच्छी लगी हो उसको लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और क्रिस्टल्स परचेज़ करना चाहते हो या पर्सनल रीडिंग्स लेना चाहते हो तो आप मुझे Instagram पे कनेक्ट कर सकते हो या मेल कर सकते हो। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।